इस कार्यक्रम के स्पॉन्सर हैं।
P N G Jewellers.
नमस्कार दर्शकों, रितम चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। आज है उन्नीस जनवरी दो हज़ार चौबीस, दिन है शुक्रवार, विक्रम संवत है दो हज़ार अस्सी, शक संवत है उन्नीस सौ पैंतालीस, संवत्सर है पिंगल, सूर्य है उत्तरायण और ऋतु है शिशिर, मास है पौष और पौष मास में शुक्ल पक्ष है और नौमी तिथि है सात बजकर इक्यावन पी एम तक, मतलब शाम के सात बजकर इक्यावन मिनट तक नवमी है, उसके बाद दशमी शुरू हो जाएगी। राहु काल है ग्यारह बजकर तेरह ए एम से लेकर बारह बजकर बत्तीस पी एम तक। तो इस राहु काल के समय में कोई भी शुभ कार्य शुरू मत कीजिएगा क्योंकि इसमें अड़चने आती हैं। इसके अलावा अगर कोई कार्य शुरू कर चुके हैं और चल रहा है तो उसमें आप चिंता करने की आवश्यकता नहीं है, उस कार्य को चलने दीजिए, कोई दिक्कत की बात नहीं है। लेकिन शुरुआत, beginning of any work is not good during Rahu काल। तो इस तरह से करके आप दिन का सदुपयोग करेंगे। आइए आगे बढ़ते हैं सभी राशियों का हाल जानने के लिए। तो आइए मेष राशि से शुरू करते हैं। मेष राशि वालों के लिए आज का दिन काफी महत्वपूर्ण है। यदि आपका कोई सरकारी कार्य रुका हुआ है या सरकार के साथ कोई अनुबंध करना है, कोई एग्रीमेंट करना है या कोई ऐसा कॉन्ट्रैक्ट वगैरह का संबंध है तो आज के दिन कार्य करना बहुत अच्छा रहेगा, क्योंकि आज बहुत अच्छा सहयोग सरकार से मिलने का बन रहा है और आपके अंदर will power भी बहुत अच्छी होगी किसी बात को आगे बढ़ाने के लिए। तो इस तरह से आपका दिन काफ़ी अच्छा फायदेमंद हो सकता है। आज के दिन सीनियर के साथ, अपने बड़ों के साथ, अपने बुजुर्गों के साथ अच्छा तालमेल बिठाने का बातचीत के माध्यम से बन रहा है। तो कभी उनके साथ समय बिता करके अगर थोड़ा सा समय आप अगर अपनी बा, बातों का, अपने विचारों का आदान प्रदान करेंगे तो उससे आपका अच्छा रिश्ता बनेगा और ये आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। आज के दिन आपके मन में भी बहुत अच्छे विचार होंगे और आप अच्छे विचार के साथ आज दिन का सदुपयोग कर सकते हैं। मतलब आज किसी तरह की चिंता परेशानी नहीं होगी, बल्कि अच्छे पवित्र विचार आपके मन में होंगे। तो आज के दिन अपने आप को प्रेजेंट करें अपने बड़ों के सामने, अपने आ, लोगों के सामने, जैसे सबॉर्डिनेट्स होते हैं, आपके जो एम्प्लॉय हैं या आपके कोलिग्स हैं, और साथ साथ आपके जो भी लोग हैं जिनके साथ आपका डील चल रहा है, पार्टनर्स हैं या फिर आपके कस्टमर्स हैं, तो सभी लोग आपको पसंद करेंगे। ऐसा अच्छा व्यक्तित्व होने का बन रहा है। इसमें और निखार आने के लिए यदि आप सफ़ेद और पीला वस्त्र धारण करेंगे तो आपको और भी लाभ मिलेगा। इस तरह से आपका दिन काफ़ी अच्छा जा सकता है। तो आइए दर्शकों, अब देखते हैं वृषभ राशि वालों के लिए आज का दिन कैसा रहेगा। वृषभ राशि वालों के लिए आज का दिन कुछ ऐसा दिख रहा है जिसमें पर आप कुछ धार्मिक कार्य करना, दान पुण्य करना, कुछ भंडारा करना, ऐसा कुछ अच्छा कार्य करना पसंद करेंगे। आप बहुत ज़्यादा गहराई से चिंतित हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा गहराई से विचार कर रहे हैं, सोच रहे हैं, जिसकी वजह से आप थक भी जा रहे हैं, जिसकी वजह से आपने कुछ ऐसा सोच मन में विचार आ रहा है कि कुछ धार्मिक कार्य किया जाए, कुछ परोपकार कार्य कार्य भी कर लिया जाए। और यदि तीर्थ स्थान जाने की इच्छा हो रही है तो वो भी जाने की कोशिश करेंगे। यदि आप जाना चाहते हो तो अवश्य जाएं, बहुत अच्छा रहेगा, अच्छे दर्शन होंगे, अच्छा लाभ मिलेगा, आपके अंदर काफ़ी अच्छा परिवर्तन आने का दिख रहा है और शुभता आने का दिख रहा है। क्योंकि ऐसे आप अगर नहीं जाते हैं तो आप काफ़ी चिंतित रहेंगे, काफ़ी परेशान रहेंगे। आवश्यकता इतनी ज़्यादा नहीं है, फिर भी आप ग्रहों के कॉम्बिनेशन की वजह से, ग्रहों के संयोग की वजह से आपके अंदर ऐसी भावना आएगी कि परेशान होंगे। तो इसलिए आप यदि आप जाना चाहते हैं किसी धार्मिक स्थान पे, कुछ पवित्र समय बिताना चाहते हैं पवित्र लोगों के साथ, तो आप ज़रूर समय का सदुपयोग करें, इससे आपको लाभ मिलेगा। और साथ साथ ये है कि अगर आप चाहते हैं कुछ मन में स्थिरता रहे, कुछ चिंता परेशानी कम हो, तो आप काला नीला वस्त्र और साथ साथ में पीला वस्त्र, इनका दोनों का कॉम्बिनेशन अगर धारण करेंगे तो इससे काफ़ी लाभ मिलेगा आपको। आइए दर्शकों, अब देखते हैं मिथुन राशि वालों के लिए आज का दिन कैसा रहेगा। मिथुन राशि वालों के लिए आज का दिन कुछ ऐसा दिख रहा है जिसमें पर आपके जीवन साथी, पार्टनर के मन में थोड़ा क्रोध रहेगा, थोड़ा गुस्सा रहेगा, थोड़ा एग्रेशन रहेगा, लेकिन आपके अंदर इतनी अच्छी क्षमता है और आपका इतना अच्छा सहयोग चल रहा है इस समय पर आप अपने अच्छे विचारों के साथ, अच्छे व्यवहार के साथ उनके अंदर शांति ला सकते हैं, उनको सुकून दे सकते हैं और उनके क्रोध को शांत कर सकते हैं। तो आज के दिन अपने जीवन साथी के साथ, पार्टनर के साथ, अपने मित्रों के साथ, सबके साथ आज समय थोड़ा सा उनको दीजिए, उनके साथ संबंध बनाइए, जिससे वो अच्छे तरीके से एक फिर से रीस्टार्ट होएगा रिश्तों का। अब मित्रों से अगर संबंध खराब हो गए हैं तो उनको दोबारा रीएस्टेब्लिश करने का है। अपने पत्नी के साथ आपकी कोई लड़ाई झगड़ा चल रहा है या पति के साथ, तो आप फिर से उनसे बातचीत करने की कोशिश करिए, क्योंकि आपके अंदर वो ऊर्जा है जो उनको बड़ा ही प्रभावित करेगी और बहुत अच्छा फील कराएगी। तो इसलिए आज के दिन और भी अच्छा इसका रिजल्ट आए, इसके लिए बहुत अच्छा रहेगा सफ़ेद और पीला रंग धारण करें, इससे आपके अंदर और सुकून मिलेगा और उनके क्रोध को, उनके एग्रेशन को, उनके इरिटेशन को आप अच्छे से झेल करके, उनकी मदद करके आप शांति और सुकून स्थापित कर पाएंगे, तो अच्छा रहेगा। आज के दिन के लिए बहुत अच्छा रहेगा यदि आप विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करके ऐसी शुरुआत करें दिन के लिए, तो काफ़ी शुभ रहेगा। आपके लिए तो शुभ है ही, आपके जीवन साथी, पार्टनर और मित्रों के लिए भी शुभ हो जाएगा। आइए दर्शकों देखते हैं कर्क राशि वालों के लिए आज का दिन कैसा रहेगा। कर्क राशि वालों के लिए आज का दिन काफी शुभ दिख रहा है। आपके अंदर काफी अच्छे विचार होंगे, आपका आत्मविश्वास काफी अच्छा होगा, आप अपने कार्य में बहुत अच्छे से मन लगा करके कार्य करेंगे। सारी परिस्थितियां अनुकूल नहीं है, फिर भी आप अच्छे से मन लगाकर स्थिरता से, शांति से, सुकून से, परमात्मा पर विश्वास रखते हुए आप कार्य करेंगे और निश्चित तौर पर इसका लाभ भी मिलेगा। काफ़ी चीज़ें जो कुछ बहुत अच्छी से नहीं हो पा रही हैं, वो भी ठीक तरीके से होना होने की शुरुआत हो जाएगी आज के दिन। आज चाहते हैं कि आज बहुत ज़्यादा लाभ मिल जाए, बहुत अच्छे तरीके से आप लाभ ले पाएँ, तो उसके लिए बहुत अच्छा रहेगा कि आप सफ़ेद और लाल वस्त्र का कॉम्बिनेशन धारण करें। इससे आपको अंदर उत्साह बढ़ेगा और सही तरीके से लाभ प्राप्त हो जाए, ऐसा संयोग बनेगा। आइए दर्शकों, अब देखते हैं सिंह राशि वालों के लिए आज का दिन कैसा रहेगा। सिंह राशि वालों के लिए आज का संबंध, आज का जो दिन दिख रहा है वो ऐसा दिख रहा है कि आपके खुद के अंदर कुछ नेगेटिव थॉट्स रहेंगे आपके लिए। मतलब आप खुद के बारे में थोड़े से परेशान हैं कि शायद मैं ठीक नहीं चल पा रहा हूँ, शायद मुझ में कुछ कमी है, शायद मुझ में ऐसा, शायद मुझ में वैसा, पचास तरह की बातें आएंगी, लेकिन इन पे आप विश्वास मत कीजिएगा, क्योंकि इस समय पर थोड़ा भ्रमित होना और अपने बारे में नेगेटिव सोचने के, के लिए आ, कुछ वैसी वाइब्रेशन है जो सपोर्ट करेंगी, मतलब गलत सोचने में ही सपोर्ट करेंगी, सही सोचने में दिक्कत होएगी। हालांकि आपके अंदर अभी विशेष ऊर्जा का संचार हो रहा है जो आपको काफ़ी लाभ देगी, आपको प्रोफेशनल सक्सेस मिलने के बहुत अच्छे अच्छे कॉम्बिनेशन बने हुए हैं जो सही मायने में जस्ट उल्टा है जो आपके सोच के। तो अपने सोच पर मत जाइएगा, क्योंकि ये भ्रम हो रहा है और इस भ्रम पे मत जाइए। अपने आप को इतना ज़्यादा व्यस्त कर दीजिए कि कोई सोच आप पे हावी ना हो पाए। सोच की कोई वैल्यू नहीं होती जब तक उसको आप प्रैक्टिकली नहीं लाते हैं। तो इसलिए प्रैक्टिकली आप सही तरीके से बिना चिंता किए हुए बहुत अच्छे से लग जाइए, काफ़ी मेहनत कीजिए, क्योंकि हर तरह से सफलता, हर तरह से लाभ मिलने का योग बन रहा है। यदि कहीं से पेमेंट रुकी हुई है तो आप पेमेंट वापस करने के लिए कोशिश करिए, जिससे आपको प्राप्त हो जाए। साथ साथ अपने काम में भी कुछ इंप्रूवमेंट करना चाहते हैं तो वो अवश्य करें। किसी बड़ों से, सीनियर से आप कुछ लाभ लेना चाहते हैं तो उनसे भी बातचीत करके तालमेल बिठाइए। सब कुछ बहुत अच्छा होता जाएगा और अगर सही तरीके से मेहनत करने में लग जाएंगे तो पाएंगे अपॉर्चुनिटी पे अपॉर्चुनिटी मिलती जा रही है और जरा भी समय नहीं मिल पा रहा है चिंता परेशान होने, चिंता करने का और परेशान होने का। इसलिए चिंता परेशानी को छोड़िए और बहुत अच्छे तरीके से लग जाइए। और अगर फिर भी आपको लगता है कि मुझे आप आपको लगता है कि मुझे सपोर्ट की ज़रूरत है तो आप आदित्य हृदय स्तोत्रम का पाठ अवश्य करें सुबह सुबह प्रातः काल, और प्रभु प्रभु पे छोड़ करके आप निकल पड़िए अपने मेहनत करने के रास्ते पे और सफलता मिलती ही जाएगी। आज के लिए बहुत अच्छा रहेगा हरा रंग और साथ साथ पीला रंग, इनका कॉम्बिनेशन आपके लिए बेहद लाभ देगा। आइए दर्शकों, अब देखते हैं कन्या राशि वालों के लिए आज का दिन कैसा रहेगा। कन्या राशि वाले कुछ गहन चिंतन कर रहे हैं, खासतौर पे धार्मिक सोच पे। मतलब ऐसा लग रहा है कि फिर से एक स्पिरिचुअल थॉट्स की तरफ आपका दिमाग जा रहा है और काफ़ी गहराई से विचार कर रहा है, कुछ अपने अंदर कुछ अच्छा परिवर्तन करना चाह रहा है। आप खुद से कुछ प्रॉमिस कर रहे हैं कि आप कुछ बेहतर कैसा करेंगे, अच्छा करेंगे। शायद आप कुछ, कोई लोग सुबह उठना चाहते हो जल्दी, कुछ लोग जॉगिंग करना चाहते हैं, कुछ लोग पूजा करना चाहते हैं, कुछ लोग मंदिर जाना चाहते हो। सारी बातें अच्छी अपने बारे अपने बारे में बेहतर करने के लिए, अपने खुद की इम्प्रूवमेंट के लिए जो भी सोचना चाहेंगे वो होता जाएगा। ऐसा शुभ योग बन रहा है। तो इसलिए अच्छे से विचार करिए और अच्छे से अपनी प्लानिंग को रियली एक्शन में ले आइए। आप पाएंगे कि वाकई इंप्रूवमेंट आ गया है। तो इसलिए अभी अपना सेल्फ डेवलपमेंट का समय दिख रहा है, इससे आपका स्वास्थ्य लाभ होगा और साथ साथ आपके अंदर खुशी और सुकून भी प्राप्त होएगा। तो इसलिए आज का दिन काफ़ी शुभ दिख रहा है। आज के दिन हरा वस्त्र पहनना और पीला वस्त्र पहनना आपके लिए बेहद शुभकारी रहेगा।
आइए दर्शकों, अब देखते हैं तुला राशि वालों के लिए आज का दिन कैसा रहेगा। तुला राशि वालों के लिए आज का दिन कुछ ऐसा दिख रहा है जिसमें पर आपके व्यापार से रिलेटेड, आपके जॉब से रिलेटेड कुछ अच्छा शुभ समाचार मिलने के चांसेस बनते हैं। लेकिन वो तभी प्राप्त होगा जब आप अपने व्हाट्सएप, एस एम एस, ईमेल और फ़ोन वगैरह देखेंगे। मतलब सिर्फ पड़ा रहेगा और आप आलस कर रहे हैं तो कुछ भी नहीं होगा। आप आलस से बचें आज के दिन और लोगों से बातचीत करें। आपके अंदर अच्छे विचार चल रहे हैं, आइडियाज़ बहुत अच्छे चल रहे हैं। आज आपके बात में जो रिचनेस होगी, जो ज्ञान होगा, वो काफ़ी अच्छा होगा। सभी को बहुत कुछ पता है, हर व्यक्ति को अपनी अपनी फील्ड में बहुत कुछ पता होता है, हर व्यक्ति किसी न किसी फील्ड में माहिर होता है, लेकिन वो किससे एक्सप्रेस करता है और कैसे एक्सप्रेस करता है, कैसे व्यक्त करता है अपनी भावनाओं को, अपने ज्ञान को, वो डिपेंड करता है कि उसकी परिस्थितियाँ कैसी हैं और उसको काबिलियत कितनी है। आज के दिन आपकी परिस्थिति भी बहुत अच्छी दिख रही है, काबिलियत भी बहुत अच्छी दिख रही है, बस आपको प्रयोग करना है उन काबिलियत का। ऐसा अगर कर लेंगे तो बहुत अच्छे तरीके से लोग प्रभावित होंगे और आपके नए कॉन्ट्रैक्ट्स, नए नए रिश्ते, अगर आप जॉब में हैं तो आपको नए जॉब मिलने के चांसेस भी बहुत बन रहे हैं, अच्छे बन रहे हैं। तो अगर आप इंटरव्यू के लिए जा रहे हैं या किसी जॉब के लिए अप्लाई कर रहे हैं या अपने आप के बारे में किसी से बात करना है, बेहिचक बात करिए, बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। आज के दिन को बेहतर करने के लिए बहुत अच्छा रहेगा कि आप काला रंग और साथ साथ सफ़ेद रंग, मतलब ब्लैक एंड व्हाइट का कॉम्बिनेशन अब धारण करेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। आप पीला का कॉम्बिनेशन भी ले सकते हैं साथ में, वह भी बहुत लाभ देगा। ऐसे करके आप बहुत अच्छे तरीके से दिन का सदुपयोग कर पाएंगे। आइए दर्शकों, अब देखते हैं वृश्चिक राशि वालों के लिए आज का दिन कैसा रहेगा। वृश्चिक राशि वालों के लिए आज का दिन काफी इंटरेस्टिंग दिख रहा है। मतलब आपके अंदर कुछ परेशानी, चिंता से दिख रही है, लेकिन चिंता परेशानी का कोई खास प्रभाव नहीं पड़ पाएगा क्योंकि आपके अंदर एक अच्छी सी स्पिरिचुअल थॉट्स आ रही है और एक तरह से बहुत अच्छा सा मन कर रहा है परमात्मा से जुड़ने का। चाहे वो पाठ करना चाहेंगे, चाहे आप पूजा करना चाहेंगे, चाहे आप मंदिर जाना चाहेंगे, कुछ भी ऐसा कृत्य करेंगे जिसका बहुत ही अच्छा लाभ मिलेगा आपको। तो इस तरह से अपनी ज़िंदगी में कुछ शुभता और कुछ पवित्रता और सही कुछ करने के योग करने का योग बन रहा है। आज अपने जीवन साथी के साथ भी बहुत अच्छा समय बिताने का भी समय आ रहा है, दिख रहा है। तो इसलिए आप कोशिश करें कि अपने जीवन साथी के साथ अच्छा समय बिताएं, अपने पार्टनर के साथ भी अच्छा व्यवहार करें, क्योंकि इस समय पर आपके रिश्ते बहुत बेहतर होंगे, ऐसा योग दिख रहा है। ऐसे में किसी भी चिंता परेशानी करने की आवश्यकता है नहीं। वैसे आप चिंतित परेशान होंगे भी नहीं है, होना थोड़ा सा मुश्किल होगा। तो इसलिए आज के दिन का सदुपयोग करें। पीला रंग पहने और सफेद रंग पहने, दोनों आपके लिए बेहद शुभ रहेगा आज। आइए दर्शकों, अब देखते हैं धनु राशि वालों के लिए आज का दिन कैसा रहेगा। धनु राशि वालों के लिए कुछ एग्रेसिव, कुछ क्रोध वाली एनर्जी दिख रही थी और अभी भी दिख रही है। ऐसा लगता है कि आपके अंदर कुछ क्रोध, कुछ परेशानी सी होगी और आपके सराउंडिंग में भी कुछ ऐसा रहेगा, लेकिन अभी धीरे धीरे करके उनका प्रभाव काफ़ी कम होने लगा है और अब काफ़ी कम हो गया। आज के दिन तो बिल्कुल ही कम हुआ दिख रहा है। ऐसा लग रहा है कि अब आपके मन में बिल्कुल अच्छे विचार चल रहे हैं, आपके मन में चित्त में शांति बहुत है और अभी जो भी व्यक्ति आपसे क्रोधित था, चांसेस ये भी ज़्यादा है कि वो आपसे क्षमा मांग ले और उन्हें अफसोस हो इस बात का कि आपके साथ उन्होंने दुर्व्यवहार किया या क्रोध किया। तो इसलिए आप रिलैक्स रहें, निश्चिंत रहें, परमात्मा से प्रार्थना करें जिससे आपके अंदर कभी क्रोध ना आए और इस तरह की ऊर्जा आपके अंदर दोबारा ना आए जिसकी वजह से आपको परेशानी का सामना करना पड़े। तो इस तरह से अगर आप अच्छे विचार के साथ आज समय बिताने की कोशिश करेंगे जो आपके अंदर चल भी रहे हैं, तो इन अच्छे विचारों के साथ आपका दिन बहुत शुभ हो जाएगा। आज के दिन को और शुभ करने के लिए पीला वस्त्र और साथ में हरा, दोनों कॉम्बिनेशन बहुत ही शुभ रहेगा और इससे आपके जो रिश्ते बिगड़े हैं वह भी सुधरेंगे और अपने जीवन साथी के साथ भी आपके रिश्तों में काफ़ी अच्छे सुधार होएगी और इस तरह से आप अपना जीवन का इस दिन का सदुपयोग कर पाएंगे। आइए दर्शकों, अब देखते हैं मकर राशि वालों के लिए आज का दिन कैसा रहेगा। मकर राशि वालों के लिए आज का दिन कुछ ऐसा दिख रहा है जिसमें पर आपके मन में बहुत सारे द्वंद्व चलेंगे। आपका दिमाग पूरी तरह से कंसंट्रेट नहीं कर पा रहा है, काफ़ी ज़्यादा भटकाव सा दिख रहा है। आप यूं ही गहन चिंतन में आएंगे और उसका कोई लाभ होने का नहीं दिख रहा है और आपके अंदर क्रोध भी आ सकता है। ये भी आ सकता है कि आपको कुछ जो भी सफलता प्राप्त की है उसका ईगो भी आपको परेशान कर सकता है। तो ये बहुत बारीक होता है, ईगो कब आ जाता है पता नहीं चलता है, इसलिए बहुत सावधान रहें। किसी भी तरह से आपके अंदर ईगो ना आ जाए, कोई ईगो रिफ्लेक्ट भी ना हो, किसी को पता भी ना चले। ऐसे करके आप सावधानी से बचें तो अच्छा रहेगा, नहीं तो इससे आपको नुकसान हो सकता है। तो आज के दिन बहुत सावधानी पूर्वक बिताने का है। आज बहुत अच्छे तरीके से अच्छे विचार के साथ चले तो शुभ रहेगा। आज के दिन के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आप महामंत्र का जाप करें, प्रार्थना करें परमात्मा से। सूर्य भगवान के लिए आदित्य हृदय स्तोत्रम का पाठ करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी रहेगा, नहीं तो आपको सरदर्द की शिकायत भी हो सकती है आज के दिन। इसलिए आदित्य हृदय स्तोत्रम का पाठ जरूर करें प्रातःकाल और साथ में इसके बाद महामंत्र का जाप करके उसके बाद ही निकलें तो अच्छा रहेगा, नहीं तो आपके अंदर क्रोध, आपके अंदर चिंता, आपके अंदर परेशानी, ये सब आपको काम करने नहीं देगी और आप दिन का सदुपयोग नहीं कर पाएंगे। इसलिए महामंत्र जो लोग नए दर्शक हैं उनके लिए बता दें जिससे आसानी हो जाए। महामंत्र है हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। इस मंत्र का जाप जरूर करें। एक बात पक्की है कि अगर आप मंत्र की एक माला करते हैं तो लाभ मिलेगा, दो माला करते हैं या उससे ज़्यादा माला करते जाते हैं तो और भी लाभ मिलेगा। लाभ ऐसा नहीं होगा कि आपको करोड़ों रुपए मिल जाएंगे, लेकिन करोड़ों रुपए पाने में जो बाधाएं हैं, जैसे कि आपका क्रोध है, आपका ईगो है, आपके अंदर जो तनाव है, चिंता है, परेशानी है, उससे बहुत मुक्ति मिलेगी और आपको बहुत आनंद आएगा। यदि आप आनंदित रहेंगे, चिंता परेशानी से मुक्त रहेंगे, क्रोध से मुक्त रहेंगे, ईगो से मुक्त रहेंगे, तो लोगों के प्रिय भी हो जाएंगे और लोग आपके साथ काम करना पसंद करेंगे, चाहे आप जॉब करते हो चाहे नौकरी करते हो। इसलिए इस महामंत्र का इस्तेमाल करें और लाभान्वित हो, और स्पिरिचुअल जर्नी भी आपकी बढ़ेगी, प्रोफेशनल जर्नी भी बढ़ेगी। आप महसूस करेंगे कि आप सबसे अच्छा परफॉर्म कर पा रहे हैं। तो इसलिए आप इस तरह से अपने दिन का सदुपयोग कर सकते हैं। और भी लाभ लेना चाहते हैं तो काला वस्त्र इस्तेमाल करें, साथ साथ सफ़ेद वस्त्र इस्तेमाल करें, मतलब ब्लैक एंड वाइट आपके लिए बेहद अच्छा रहेगा आज। आइए दर्शकों, अब देखते हैं कुंभ राशि वालों के लिए आज का दिन कैसा रहेगा। कुंभ राशि वालों के लिए आज का दिन ऐसा दिख रहा है जिसमें पर आपको लाभ मिलने के चांसेस दिख रहे हैं। मतलब आज के दिन आप जिससे भी बात करेंगे वो आपसे प्रभावित होगा और प्रभावित होकर के आपको लाभ की प्राप्ति हो सकती है। तो इसलिए आज जरूर बातचीत करें, खासतौर पे उनसे जिनसे पेमेंट्स लेनी है उनसे तो अवश्य ही बात करें, तो आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। हाँ, यह ज़रूर है कि आप बात जब करेंगे तो आपके अपने आप ही स्वतः ही आपके मन में बहुत अच्छे विचार आएंगे, जिसकी वजह से सामने वाला व्यक्ति बड़ा प्रभावित होगा, उनको अच्छा लगेगा, आनंद आएगा आपसे बात करने में। क्योंकि आप अगर बात करने में अच्छे तरीके से बात करते हैं और सामने वाला प्रभावित होता है तो उसके मन में जो पेमेंट नहीं देने के विचार थे वो बदल के कहेगा चलो कोई बात नहीं, आपको दे देते हैं पेमेंट, और इस तरह से पेमेंट आपको मिल सकती है। तो ये आप इस तरह से लोगों को प्रभावित करेंगे और आकृष्ट करके अपनी जो धनराशि वो प्राप्त कर पाएंगे और अपने व्यापार में अच्छी तरह से सफलता प्राप्त कर पाएंगे। यह भी बहुत बड़ी बात होती है, किसी को वस्तु बेच देना या किसी को सर्विसेज दे देना या उनको बहुत अच्छे तरीके से फैसिलिटी दे देना, ये तो ठीक है, एक मेहनत का काम होता है, आपकी टीम कर लेती है, लेकिन उनसे धनराशि प्राप्त कर लेना यही आय होती है और यही प्राप्त करने का आज का दिन है। इस तरह से इस दिन को बड़ा महत्वपूर्ण समझते हुए अपने व्यवहार को ठीक से ही रखें, जैसा आप भगवान कृपा कर भी रहे हैं तो आपका दिन का सदुपयोग हो सकता है। आज के दिन के लिए बहुत अच्छा रहेगा यदि आप पीला और काला का कॉम्बिनेशन लेंगे या ऑफ वाइट और काले का कॉम्बिनेशन लेंगे तो आपके लिए बहुत ही शुभदायी रहेगा। आइए दर्शकों, अब देखते हैं मीन राशि वालों के लिए आज का दिन कैसा रहेगा। मीन राशि वालों के लिए आज का दिन बहुत ही शुभ दिख रहा है। आज के दिन आपके कार्य में बहुत ही अच्छा डायनेमिक चेंजेस होने का दिख रहा है। मतलब आज के दिन आपके मन में ऐसा होगा, यह भी कर लें, वह भी कर लें, ऐसा कर लें, इस काम को भी कंप्लीट कर लेते हैं, उस काम को भी कंप्लीट कर लेते हैं, लेकिन आपके पास कार्य के लिए समय मिलता है वो तो लिमिटेड ही मिलता है। इस समय में आप ज़्यादा से ज़्यादा कार्य करने की कोशिश करेंगे तो थोड़ा व्यवस्थित हो जाए, किसी डायरी में, किसी पेपर पे बहुत अच्छे तरीके से सिस्टमेटिकली लिख लें कितने बजे से कितने बजे तक क्या करना है। अगर आप नहीं करेंगे तो शाम को अफसोस होगा कि यार ये काम मौका मैंने गंवा दिया, आज के दिन ये ज़रूरी था उससे बात करना, बात करते तो बात बन जाती। तो इसलिए बेहतर रहेगा कि आप बहुत सिस्टमेटिकली ऑर्गेनाइज तरीके से नोट कर लें। आज के दिन अगर कुछ लोन पे ऑफ करना चाहते हैं, मतलब किसी ऋण को चुकता करना चाहते हैं, किसी से अगर किसी मित्र से आपने उधार लिया था और उसको देना चाहते हैं, अवश्य दे दीजिए, चिंता नहीं करिए, क्योंकि आपका समय अभी अच्छा दिख रहा है, बहुत अच्छे से आप धन अर्जन कर सकते हैं, आपका व्यवसाय बहुत अच्छे से चलेगा या आपकी नौकरी भी अच्छे से चलेगी। तो इसलिए बिना चिंतित हुए अपने कर्ज को आप निपटा सकते हैं, क्योंकि ऐसा योग बन रहा है जिसमें आपका कर्ज निपट सकता है। तो इस तरह से करके आप अपने दिन का सदुपयोग कर सकते हैं और बेहतर करने के लिए सफ़ेद और पीला रंग आपके लिए बेहद शुभ रहेगा। तो यह रहा दर्शकों आज के दिन का हाल। उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोग आप दिन का सदुपयोग कर पाएंगे और लाभ ले पाएंगे। कल फिर मिलते हैं। नमस्कार, धन्यवाद।